प्रमान ने राष्ट पती, सिमती द्रोपदी मुर्मूजी के द्वारा संसत के सम्वेश सदर में दे गए एड़ भाशन, कापार्थ अभी यहां पर भारती जन्तापार्टी वसारत पूर प्रथम सक्ते केंदर के चार करक्रतों ने यहां पर वाचर किया है आज की इस कारिक्रम में मन्चु प्रबस्तित भारती दिल्टापार्टी के छित्री अध्यक्स, विधान परिसत के सदस्य टॉक्टर धरमेदी सिंग जी, महानगर अध्यक्स, सिराजिश कुपता जी, लोगप्रिय सांस, सी रवी किसंग जी, काली बाडी के महंद जी, सक्ति केंद्र के प्रभारी, महानगर के महामंत्री, श्योंप्रकास सर्माजी, मंदल अध्यक्स और कारिक्रम का सज्चालन कर रहे सी अजय मनित्रबाटी जी, उपस्तित सभी इस सक्ति केंद्र के प्रभादी कारिकर्ण, महानगर और मंदल के प्रभादी कारिकर्ण, बोथ के अध्यक्स और अन्यकर्यकर्ता भायोबेनों, मैं सबसे पहले इस सक्ति केंद्र पर राश्टपती जी के भाशन के वाचन के लिए इन चारों कारिकर्टाओं का विनंदन करता हूँ, जिनों ने बहुत अच्छे धंग से इसका वाचन किया है, और आप सब कावी मैं इसलिया विनंदन करूंगा कि आपने पूरे धैरे के साथ महामहिपराश्टपती जी के इस पूरे इवाशन को सुना है, हम सब जाते हैं, संसद का वर्ष का पहला सत्र जो होता है, उसकी सुरुवार महामहिपराश्टपती जी के अईवाशन से होती है, और जो कुछ संसद में होता है, उसी तर्च पर फिर विधान सभाओं में भी होता है, विधान सभाओं में भी वर्ष के पहले सत्र की सुरुवार, वह महामहिपराश्टपती जी के अईवाशन से होती है, अईवाशन वास्तों में इसके दो महतुकून पक्स होते हैं, एक पक्स सरकार की उपनद्धियों का होता है कि सरकार ने क्या किया है, कौन सी योजनाएं थी, जो समाज के लिए, देश के लिए उप्योगी थी, और जिसको सरकार ने प्रभावी डंग से अपने कारेकाल के दोरान लागू किया है, और दूसरा है, जो महतुकून है, वह है कि हमारी भावी योजना क्या है, सरकार की योजना क्या है, सरकार आगे क्या करने जा रही है, और इस मामले में देखेंगे, आपने अईभाशन को देखा होगा, राज़्तिय प्रपेक्स में, परिदेश के प्रपेक्स में, पिसले लगभग नो वर्स के दोरान, आदनिय प्रधानमंत्री सी नरित्र मोदी जी के नित्रित्तों में, जीवन के प्रपेक्स छेत्र में भारत ने एक लंपी छलांग लगाई है, फ़र एक छेत्र में, वहाँ खेती किसानी का से लेकर के, के जारे नेले यहाँ पर नवाचार से समंदित कोई मामला हो, परिवर्तन से समंदित कोई मामला हो, उनके उत्थान और उनकी आये को कई मोना बढ़ानी से समंदित कोई कारे हो, या फिर निजी छेत्र को, निजी सेटिलाइट के मात्यम से, अंतरिक्स तक की यात्रा के लिए प्रेदित करने का कारे रहा हो, एक लंपी छलांग भारत में लगाई है, लोग कल्याणकारी कारिक्रमों का एक लंपी श्रिंखला देश के अंतर कारम भी है, आज हम सब इस बात को देखते हैं, हम लोग जब सांसाद बने थे, 1998 में, अब हम लोगों को, सो, रुसोई गैस के कनेक्शन मिलते थे, वनमान कर सकते हैं, एक संस्थिय छेत्र में जहां पर बीस लाग की आवादी उस समय वही होगी, सो कनेक्शन से कितने लोगों को से लावनित कर सकते थे, और आज आप देखते होंगे, कि हर परिवार को घरी में, रुसोई गैस के कनेक्शन उपलब्ट पर करवा दिये गए, विजियों के नहीं कभी नहीं देखते हैं, पिकर्ट, यहनि 2016 से योजना चली, प्रदेश के अंदर करोड़ों परिवार ऐसे हैं, अकिरे उत्तर प्रदेश के अंदर ही हम देखते हैं, एक करोड़ चब्टर लाग परिवारों को, प्रदान मंत्री उजला योजना में फिरी में रुसोई गैस के कनेक्शन मिले हैं, उससे पहले यह सुविधा उप्लब्त करवाई गई थी, कि कोई भी प्रदेश जाएगा, आप बंदर नहीं होगा, कि किसको देंगे, किसको नी देंगे, उसके जए सिपारिस क्या हूँ सिकता नहीं, आवास योजना में भी इस थी, पीस हजार रुपे आवास के मिलते थे ग्रामेड चेंटर में, प्रदान मंतरी आवास योजना में, आज ग्रामेड चेंटर में, एक लाग बीस हजार रुपे आवास के लिए, बारा हजार रुपे सोचाले के लिए, नप्पे दिन की मंद्रेका की मस्दूरी के परावर मांते यहाँ आज ग्रामिड छेतर में उपलब्त करवाने का कार है प्रधान मंत्री आवास योजना में हर नावारती परिवार को क्या जा रहा है और जो लोग प्रधान मंत्री आवास योजना से लावा प्रारूद की गई है सहरी छेतर में यह रासी धाई लाग रुपे की हो गई पहले सहरी छेतर के लिए कोई योजना नहीं होती थी और अगर आप अत्तर प्रदेश के अंदर देखेंगे तो इसमें उत्तरग्देश में 52,77,000 परिवारों को इस सुविदा का लाग दिया गया है देश के अंदत काने तीन परोड परिवार प्रदान मंत्री आवाज युशना से लाखानित हुए है ऐसे ही तमामें स्कीम है जो पहले नहीं मिल पाती थी लेकिन बिखत नो वर्स के उदरान बिना भेद भाव की मिलतेवी दिखाई दी है इसमें कोई जाती का भेद नहीं कोई छेटर का नहीं कोई भासा का नहीं यहीं तो है सबका साथ सबका विकास का सबके विस्फास का और सबके प्रयास का सासन की योजना सबको मिलेगी यूजना के साथ जोडने का जिकविनों प्रयास हुआ उनREWी सब बातों को इस अईभासन के मात्या दों से रश्तुत भी किया गया अब याक करिये कभी स्वर्गे राचीव गांदी जिने बात पही थी अपनी लाचार की दिखाई थी कि हम सो पैसा भेज़ते हैं और नीचे 15 पैसा ही प्राप्तों पाता है कि 85 पैसा बीच के दलाम खाजाते थे एजेंट खाजाते थे गरीब को नहीं मिल पाता था लाभार्पी को नहीं मिल पाता था यहां तक की कि विद्वा पेंशन और विर्दा पेंशन की रासी में भी लोग कमीशन लेते थे लेकिन आज प्रदानमंत्री मोती जी ने डीवीटी के मात्यम से पैसा सीधे लाभार्पी के खाते में जा रहा है पीच में कोई नहीं ले सकता कोई से नहीं लगा सकता है सीधे उसके खाते में पैसा हर यूजना का पैसा सीधे लाभार्पी के एकांट में जाएगा और इस इस सामाने तिनों में सरकार अपनी उजना बनाती है लेकिन विपत्ति के समय भी सरकार किस मजबूती के साथ खड़ी रही इसको धना आप सब के सामने फ्री में टेस्ट फ्री में उपचार फ्री में वैक्सीन उत्तरप देश के अंदर 40 करोड वैक्सीन की डोजेस दी जा चुकी है और देश के अंदर 220 करोड वैक्सीन की डोजेस फ्री में टेस्वास्यों को प्राफ्त होई है इतना बड़ा वेक्सीन का ड्राइब दुनिया के अंदर कहीं और नहीं मिला है कहीं नहीं देखने को मिला है और इतना सिस्टेमेटिक तरीके से नहीं दुनिया के अंदर बड़ी-बड़े देश हैं बड़ी-बड़ी महासक्तियां हैं लेकिन इतना सिस्टेमेटिक तरीके से वैक्सिन के लिए कही कोई आपाधा भी नहीं है और बिक कुमिला अ को बिमारी के अंदर नो महने के अंदर वैक्सिन का जाना एक नए भारत की नई तस्वीर हम सब के सामने प्रस्तूर करती है हम सब जानते हैं वैक्सीन वैक करोना आया जार्मत्री जी दो स्वदेशी वैक्सीन लेके आ गए जो दुनिया के सबसे प्रभावी वैक्सीन है कि और यह चेत्र इन से प्लाइटिस से जूसता रहा है कि 1977 से लेके 2017 तक 40 वरसों तक पूर्वी उत्तर्वदेश का मासुम दम तोड़ता रहा ना उनके लिए उप्चार की विवस्ता थी ना उनके लिए वैक्सीन की विवस्ता ही रुपाई थी वैक्सीन तो हजार पांच छे में आई वह भी विदेश से आई लेकिन कोरोना जैसी महामारी के दौरान नौए मेहने वैक्सीन हर बेक्टिको प्लक्ट होना प्रारमों को बेया था यह है सब्कार की विवस्ता थी और कोई महामारी इस से पहले आती थी ठीक सो वर्स पहले एक महामारी आई थी स्पैनिस फ्र्यू के नाम पर धाई करोड़ से निक लोग मरे थी इस बिमारी से पनमान कर सकते हैं गाओं के गाओं साफ हो गए थी लेकिन करोणा महामारी दुनिया की सबसे तीप्र फैराव वाली महामारी थी लेकिन प्रणामत्री मोती जी के नित्रत्तों में उसे कैसे निंफित किया गया यह भी उधारन हम सब के सामने है करोणा प्रबंदन का जो उत्कृष्ट उधारन भारत ने प्रुस्तुत किया दुनिया ने उसको सुवेकारा दुनिया के बड़े-बड़े देश साधन संपन देश भारत की तारीप करते में दिखाई थी वहो जैसी संस्ताओं ने गदान मंत्री मोधी जी के नित्रत्त्त की तारीप की और सब ने इस बात को कहा कि भारत का कोरोना प्रबंदन उत्कृष्ट है दुनिया के लिए नुकर लिया है एक संवेदन सीन सरकारे करती है लेकिन भाईयों वेनों और महामारी अपने साथ भूक मरी भी लेकि आती थी भूक से होने वाली मौत क्योंकि जब हर अपने लिए आबादाभी में बचाओ के लिए उपाय करेगा पाकिस सब कुछ बंदों बजाता है लेकिन करोना महामारी का सामना भी किया तवा भी दी वैक्सीन भी लेकिया है और वैक्सीन लेने के साथ-साथ यहाँ भी मिवस्ता सुनिश्यत की कोई भूकों ना मरने पा और प्रेज के अंदर 15 क्रोड़ को घ्रीमे रासन और बेस के अंदर 80 क्रोड़ लोगों को घ्रीमे रासन की सुर्जापलब्द करवाने का और रधानमंत्री बोदी जी के उचित्रुत्तों में डैवल-इंजन सरकार में किया है यह है हर वेक्ति पी जडित मंद के सारकार तब खड़ी दुए हूरे एक छिया गाओं के लिया गुरीब के लिए क्या किसान दूजवान के लिए क्या के रहे समाच का हरता इस से सार्फ कम अलब के सामने है भारत का मेश्utव कर नुरू है आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान में जब अमेरिका वहागा तो वहां साहता के लिए भारत साम भारत की और सब लोग देखने लगा है रूस और युक्रेन के युक्रेन के जब दुनिया के लोग फंसे वे थे उन्हें सुरक्सित निकालने की जब बात हुई तो प्रणामंत्री मोदी जी के कि आवहान पर दोनों देशों में सीच आया है भारत अपने नाग्रिकों को सुरक्सित वापस निकालने में सबन हुआ है और प्रणामंत्री मोदी जी कि पहलत के अन्थजार हरे एक देश को हुदा है हर एक देश को होता है अज भारत की सामर्ति की ही कही आले कमाल है आपने देखाओगा पिसले एक सब्ता में पहले इटली की प्रणामंत्री जी आये फिर आस्टेलिया की प्रणामंत्री जी आये अभी 21-22 में जापान की प्रणामंत्री जी भारत आ रहे हैं भारत की यात्र प्रदेश के नागरिकों को कैसे जोड़ा जाना चाहिए हर घर तिरंगा उसका उतारण है जारत क्यार मान और सांग कपती किरंगा और यही तो प्रदान मंत्री मौनी जी ने कहा आजादी के अमरित महपसों में पंच प्रण की बात की उन्होंने प्रतेक नाकरिक से पंच प्रण क्या है पंच प्रण है एक विक्सित भारत का निर्मान करना हमारे संकल्ब का हिस्सा होना चाहिए पंच प्रण करना विक्सित भारत के निर्मान का गुलामी के एंस को सरवता सिक्टांत करने बिरास्त का संवान करना है in gva a बिजास्त का संवान भापन लाम कि भव्यमस्तिप mm मझे हुआ साथी सिर्फहन ध करभ कि रहाएं मधहा काम संवाण ये सबी विरासत का ही सम्मान है आजादी के उन कांतिकारियों का सम्मान विरासत का सम्मान है एकता और एकात्मता के लिए कारे करना हम सब एक हैं सब का साथ और सब का विकास का ये भाव उसी एकता का सूत्रबात करता है तो नागरिकों का कर्टब लिए यह सम्मिधान हमारा सम्मिधान हमें केवल अधिकार की बात नहीं करता है हमारा समिदान हमें हमारे कर्टब्व का माहमाई प्रास्तुपति जी के सहीव भासन को वाचन कर रहे हैं उसको पढ़ रहे हैं तब मारे सामने बाते सामने स्वस्ट होती है एक तरफ बैस्विक मंच पर बढ़ती भारत की ताकत का भारत के गौरवकान की यसोकाथा दुनिया का रही है वहीं दूसरे तरफ कुछ लो हमेशा जब भारत के बाहर रहते हैं तो दुनिया में जाके भारत की क्रिटिसाइज करते हैं भारत की अलोचना करते हैं भारत के लोग तंत्र को कोस्ते हैं और कोस्तने वाले कौन लोग हैं जिन लोगोंने स्वयान जब उसर मिला था लोग तंत्र के गले को घोंटे में स्टकारती कोई कोताई नीए रते रखते हैं भारत में आते हैं कि यह चेहरों को देखनी कि आउसनिता है ये लोग देश की संसदी परमपराओं को देश के लोग नंत्र को कमजोर करना चाते हैं और उसके मात्यम से फिर उसी विरासत को आगे बढ़ाना चाते हैं जोने खांदानी विरासत मिले बाटो और राजकुरों, जाती के नाम पे, छेतर के नाम पे, भासा के नाम पे, तमाम अन्य वातों के आधार पर समाज को विभाजित करनी कि उनकी मान सिक्ता, ये विभाजन की बोर देश को ले जाने के उपुट्षित प्रियास हैं, उनकी इ कि उस खड़ियंत्र को सफल नहीं होने देना है महामाई मिराश्टुपती जी का यह भासर भारत की आठ नो वर्सों की उपलद्यों के साथ साथ भावी योजनाओं का प्रतिनित्व करता है एक नए भारत के निर्मान की 2047 में हमारा भारत कैसा होगा वो दुनिया को मार्व द करना होगा और शक्तिसंपन्य भारत के निर्मान के लिए हम सब को मिलकर की प्रयास करना होगा अभासर को नहीं केवल वाचन बल्कि उसकी एक एक पंग्ति अपने आपमें एक मंत्र की फूंज उसके अंतर सुनाई देती है एक नए भारत की बूंज उसके इंदर सुनाई करता हूं महानगर अध्यक्ष जी को इस पुरे आयोचन के लिए धन्यवाद लेता हूं विस्क्रास करता हूं कि इस प्रकार को हरेक कार्यकरता तक और नागरिक तक पहुंचा लेका कारे करेगा आप सब कि इस प्रकार में जैंदे अब है कि इसकार को कटी परंप मुझेश अजी पार्द क्रता हूं कि आपने अब व्रत्रब समय में हम सभी को आशिर्वाद बचल जिया करता हूं और आप सामने बैटे हुए सभी नागरी कर और करता बंदों का भारगा पर करता हूं करता हुए से फिस सब्से खाना है मुए से खान करेंगे बीजन घाण करता है